नमस्कार दोस्तों आप देखने हैं विशाल डिटल यूट्यूब चैनल मेरा नाम है विशाल सरकार तो दोस्तों आज हम जालेंगे कि अगर गलती से आप कुछ भी फाइल, फोल्डर, फोटो, वीडियो, सॉंग या फिर कुछ भी डिलिट कर देते हैं गलती से तो उसका आपको सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको एक सॉफटर लेना है जिसका नाम है Is US Data Recovery, इस सॉफटर को डाउट करने का लिंक मैं आपको डेस्क्रिप्शन में दे दूँंगा, वहां से जा कि आप इसको Simply डाउनलोड कर लीजिए, जो इसको फ्री है बिल्कुल, तो एक फोटो को डिलिट करूँगा उसके पाद इसको रिकवरी भी करूँगा वैसे तब कुछ भी कर सकते है रिकवरी लेकिन एक्जांपल के तौर्ट पर दिखाने के लिए एक फोटो करके दिखा जाओं आपको सबसे पहले आप अपने फाइल में जाएंगे एक चलनल एक डिस्क है इस पर क्लिक करेंगे इसको खोलेंगे आप देख सकते हैं यहां पर मेरा एक इमेज है इसको हम रिकवरी करेंगे तो इसको हम डिलिट कर लेते हैं अब है यस डिलिट हो गई है इसको काट देंगे अब जब आपको क्या करना है जो सॉप्टर इसको तो यहां पर आपसे पूछेगा कि आप कौन सा ड्राइब में जाना चाहते है जिस ड्राइब से आपका फाइल ड्रीट हो आए उसको स्रेट कीजिए दो बर क्लिक कीजिए उसमें तो जो ड्राइब है वो आपका अभी लोड हो रहा है हो गया है है अभी यह जो हमारा इमेज है यह वाला है वो क्योंकि जो यह पिलास्ट में आएगा तो इसको म्याश्ट करेंगे इस फाइल ड्रीकोबर देखि ड्रीन स्कैन में भी हो कर देते हैं तो जख सकते टिक हो गया यहां पर भी जो फाइल आपको दिखाए दे रहा है जो इस तरह rate करकर जो एक arrow जासे दिखाए दे रहा है ये सब delete हो गया है लेकिन अभी जो file में ने delete किया उसको recover करेंगे तो इसको हम tick देंगे ऐसे और नीचे ऐसा option आगा recover इस पर click करेंगे अभी पूछ रहा है कि आप कहाँ पर इसको save करना चाहते है तो इसको desktop में करते हैं ओके तो सिर्फ थोड़ा सा time लेगा recover करने में अभी हो जाएगा तो यह अपने आप यह आपको अपने target के पास ले जाएगा यहाँ पर है quick scan existing यह देखिया है हमारा जो photo hair हो आ गया है तो दोस्तो इस तरह से आप कुछ भी recover कर सकते हैं तो thanks for watching और दोस्तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कीजिए और इस वीडियो को like and share कीजिए जब से ज़्यादा thanks for watching से ले हो आउ झाल